हम लोग अपने लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू रखते हुए कल के सेशन मंडे के लिए nifty50 के अपने ट्रेड प्लान्स को समझते हैं। बैंक निफ्टी के लिए जितने कंडीशंस हो सकते थे उसको हम लोगों ने कल और इसके पिछले सेशन में डिस्कस कर लिया है। जिन लोगों ने अभी तक वो सीरीज़ नहीं देखी है, आप लोग इस सेशन को पूरा अंत तक देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ ज्वाइन होकर डायरेक्टली उस सेशन को विजिट कर सकते हैं या चैनल को ओपन करने के बाद भी देख सकते हैं। पहले इस सेशन को पूरा कंप्लीट देखिए अगर आप nifty50 को रेगुलर बेसिस पर इंट्राडे में ट्रेड करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि हम किस टेरिटरी में ट्रेड कर रहे हैं और किन लेवल्स के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। जब भी हम लोअर टाइम फ्रेम के चार्ट को देख रहे हो और पिछले सेशन, नेक्स्ट सेशन या नेक्स्ट वीक के लिए अपने ट्रेड प्लान करने हो, तो हमारा पहला जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, top to bottom approach. Top to bottom approach का मतलब हुआ एक हम हायर टाइम फ्रेम पर जाकर ये ट्रैक करें कि हम किस टेरिटरी को ट्रेड कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमको ये देखना होगा कि जहां हम ट्रेड कर रहे हैं वो कौन सा रेंज है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर एक मार्किंग कीजिए जो बिल्कुल क्लैरिटी से आपको दिखेगी ये, ठीक है। ये मार्किंग क्या है सर? ये मार्किंग है लास्ट मोमेंटम का मार्किंग, कि प्राइस जब पिछली बार 25,100 से गिरते हुए लो लगाया 23,900 के पास, तो वहां से जो मोमेंटम की शुरुआत हुई थी, जो प्राइस को लेकर गया था कहां तक, 26,200 तक। एक बात बताइए, 23,900, 24,000 के आसपास से 26,000 के 200 तक का मोमेंटम, लगभग लगभग 2200 पॉइंट का रैली है ये, ठीक है। ये बाईस सौ पॉइंट की रैली देने वाले बायर्स की अनटेस्टेड रेंज है, अनटेस्टेड रेंज है। अभी तक इसको एक बार भी टेस्ट नहीं किया गया। लेकिन मैं एक आपको बात बोल दूं कि प्राइस जब डाउनफॉल में होता है ना, तो किसी भी सपोर्ट एरिया को रिस्पेक्ट नहीं करेगा। अगर एक बार रिस्पेक्ट करेगा तो ही उस सपोर्ट एरिया का कोई रिलेवेंसी है, तभी वो आपके लिए रिस्पेक्टफुल है, तभी आपके लिए उसका कोई नीड है। जैसे रिसेंटली हम लोग 26,000 से गिरते हुए आए और इस चौबीस तेईस आठ सौ के लेवल को टच किया। ये तेईस आठ सौ का लेवल क्या है? पिछली खरीदारी यहीं से तो उठी थी सर। पिछली बार सपोर्ट का डेफिनेशन तो सभी को पता होगा, हम लोग रेगुलर बेसिस पे डिस्कस करते हैं ये सारी चीज़ें। मैंने आपको बताया पिछली बार जहां से प्राइस चलकर गया, अगर दोबारा वहीं लौट कर आ गया तो सबसे ज़्यादा संभावना है कि प्राइस वहां से दोबारा हायर साइड मोमेंटम करेगा। अनटेस्टेड रेंज, क्योंकि पहली बार प्राइस उस एरिया की डिमांड को उठाने आ रहा है, तो वहां से मोमेंटम की गुंजाइश बढ़ जाती है। तो कल के सेशन की क्लोजिंग देखिए, एक डोजी फॉर्मेशन है, ये आप देख रहे हैं, एक ये डोजी फॉर्मेशन है। अब हमारे कल के लिए जो ट्रेड प्लान है उसमें पहला पॉइंट तो ये है, अगर कल के सेशन में प्राइस इसी रेंज को ट्रेड करता रहा, ये एक बड़ी बहुत बड़ी रेंज नहीं है, 24,300 से लेकर 24,050, इस रेंज के अंदर अगर आप ट्रेड करते रहे तो कोई बड़ा मोमेंटम मार्केट में नहीं होगा, एक चौपी रेंज हो जाएगा। दूसरी बात, अगर इस रेंज से हायर प्राइस चला गया तो भी बहुत बड़े मोमेंटम हमको नहीं देखने हैं जब तक चौबीस चार सौ अस्सी ब्रेक नहीं हो जाता, चौबीस पाँच सौ का राउंड फिगर, ठीक है। डाउन साइड बिल्कुल क्लैरिटी है, अगर ये लो ब्रेक हो जाएं, जब तक ये लो ब्रेक डाउन नहीं होते तेईस आठ सौ के, तब तक हम कोई बड़ा डाउनवर्ड्स मोमेंटम नहीं देख सकते। तो ये रेंज ट्रेडिंग है, बेसिकली चौबीस पाँच सौ से लेकर तेईस आठ सौ तक ये सात सौ पॉइंट की रेंज में, हालाँकि ये बड़ी रेंज है तो हमको अब छोटे-छोटे लेवल्स को डिसाइड करना होगा और अपने बायस्ड मोमेंटम के लिए अपनी पोजीशंस को plan करना होगा कि कौन से लेवल के बाद किस डायरेक्शन में कितना एग्रेसिवली हम लोग अपने पोजीशंस को plan करें। इस पॉइंट को हमको डिस्कस करना है। देखिए, तो ये एक अनटेस्टेड रेंज थी जहाँ से हम लोगों ने लगभग लगभग 2200 पॉइंट का डायरेक्शनल मोमेंटम किया। अब हम पहली बार उसको टेस्ट करने आए हैं, ठीक है। अब पहली बार टेस्ट करने में जो हम लोगों ने पहला काम किया ना, वो किया है लिक्विडिटी स्वीप का। ये लिक्विडिटी स्वीप क्या है सर? लिक्विडिटी स्वीप को समझिए। लिक्विडिटी स्वीप का मतलब हुआ कि अगर सौ रुपए का प्राइस पिछली बार 110 तक चलकर गया, ठीक है, अब ये 110 तक चलने का मतलब है 10% का मोमेंटम। अब प्राइस क्या करे, दोबारा लौट कर आए और पचानवे को टच करे, और पचानवे को टच करने के बाद अब की बार ये प्राइस 150 तक चल कर जाए। इसका मतलब हुआ कि सौ रुपए के खरीदारों ने जो भी खरीदारी की वो बहुत एग्रेसिव बायर नहीं बन पाए, वो सर प्राइस को सौ रुपए तक ले जा पाए थे, जो भी यहाँ पर क्वांटिटी सब डिमांड के लिए पड़ी थी। लेकिन सौ रुपए के नीचे पचानवे रुपए, ये पांच रुपए की जो रेंज है ना, जब इस रेंज में प्राइस आया तो इस रेंज में जो खरीदारी पड़ी थी, डिमांड पड़ी थी, वो प्राइस को 150 तक ले गई। तो बड़ा डिमांड एरिया क्या हुआ, सौ के नीचे का रेंज, पचानवे से सौ के बीच का रेंज, ये लिक्विडिटी थी, ठीक है। वही यहां पर मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि प्राइस ने क्या किया। एक बार यहां पर देखिए, सबसे जरूरी जो चीजें होती है ना, जहां रिसेंट हम ट्रेड कर रहे हैं उसके पहले के प्राइस एक्शन का बिहेवियर होता है। चौबीस आठ सौ के पास से प्राइस ने लो लगाया चौबीस तीन सौ पचास के पास, और फिर इस चौबीस आठ सौ को ब्रेक करके एक नया हाई लगा दिया पच्चीस हजार के पास, लेकिन कोई बड़ा मोमेंटम तो आप कर नहीं पाए। फिर प्राइस दोबारा नीचे आया और इस रेंज के नीचे आया। तो अभी मॉर्निंग और एक पंद्रह के सेशन में, कल शाम के सेशन में मैंने आपको सिखाया है पॉजिटिव और नेगेटिव इंटेंट, कि लास्ट लो ब्रेक होने के बाद अगर मोमेंटम ना मिले तो प्राइस का बिहेवियर पॉजिटिव है, ठीक है। तो ये लास्ट लो तो ब्रेक हुए, लेकिन यहाँ पर कोई मोमेंटम नहीं हुआ, मतलब इस रेंज के नीचे जो डिमांड है वो बहुत हायर है। कैसे पता लग रहा है? यहाँ से ये जो मोमेंटम है ऐसे पता लग रहा है कि ये डिमांड एरिया बड़ा एग्रेसिव हो सकता है, ठीक है। तो अब हमको ये तो पता लग गया कि प्रीवियस टाइम जब यहां से डिमांड उठी थी उसके निचले स्तर की डिमांड बहुत एग्रेसिव थी, इसका इंपैक्ट तो देख लिया। अब रिसेंट टाइम पर क्या किया, आज के सेशन में अगर आप रिसेंटली प्रीवियस वीक की बात करें तो इस वीक हम लोगों ने इस रेंज के लो ब्रेक कर दिए, ये देख पा रहे हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर आइए। अब तुरंत छोटे टाइम फ्रेम पर शिफ्ट होकर आपको ये प्राइस एक्शन बिल्कुल क्लियर दिखेगा कि हम लोगों ने इस रेंज के पास क्या किया है। एक डाउनवर्ड्स मोमेंटम से एक पॉजिटिव कंसोलिडेशन, पॉजिटिव कंसोलिडेशन के बाद रिटेस्ट और रिटेस्ट के बाद डिमांड, ठीक है। तो हम लोगों ने जो 2200 पॉइंट की रैली जहां से दी थी ना, उसके निचले स्तर की डिमांड को ट्रिगर किया है, लेकिन ये डिमांड कितनी अग्रेसिव है ये हमको अभी नहीं पता है, ठीक है। तो एक बात समझिए, price level to level trade करता है। अगर ये डिमांड बहुत अग्रेसिव नहीं है, अब ये कैसे तय होगा कि डिमांड अग्रेसिव है या नहीं है?
इस ये तय होगा प्रीवियस सेलर के सप्लाई से कि जो हायर प्राइस पे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है ना, वो कितना एग्रेसिव है, उससे तय होगा कि सामने वाला डिमांड देने वाला जो इंस्टीट्यूशनल बायर है वो कितना एग्रेसिव है कि नहीं। देखिए हमारा कंपैरिजन सही बाजार में काम चल रहा है, कोई हमको एक्यूरेट देना डेटा देने कोई नहीं बैठा सर, ठीक है। अब एक बात समझिए, ये प्रीवियस वही रेंज है ना जहां से 2200 पॉइंट का मोमेंटम आया, रेंज तो वही है, और उसके नीचे आकर आपने डिमांड उठाई है, तो आपको क्या करना चाहिए, यहां से छह सात आठ सौ पॉइंट चल के जाना चाहिए। इतना नहीं करना चाहिए तो पहला जो काम करना चाहिए वो ये कि आखिरी सेलर के प्राइस को तोड़कर ऊपर निकल जाना चाहिए। अगर आप ऐसा करने में सफल हुए तो मैं मान लूंगा कि आपने जो तेईस आठ सौ सत्तर के पास खरीदारी की ना, उसका इंपैक्ट इतना तो है कि चौबीस पाँच सौ के सेलर आपको नहीं रोक पाएंगे। अब एक बात बताइए, अगर चौबीस पाँच सौ के सेलर आपको नहीं रोक पाएंगे तो कौन रोकेगा? इसके ऊपर के प्राइस के कोई सप्लायर रोकेंगे? इसके बाद सप्लाई कहाँ पड़ी? इसके बाद सप्लाई पड़ी है चौबीस आठ सौ सत्तर और ये रेंज है चौबीस नौ सौ पच्चीस हज़ार के पास तक। चौबीस आठ सौ पचास से लेकर पच्चीस हज़ार, ये डेढ़ सौ पॉइंट का सप्लायर का इसके बाद रेंज है। अगर चौबीस पाँच सौ ब्रेक हुआ तो हमको पहला टारगेट जो मिलेगा चौबीस आठ सौ मिलेगा, ये तीन सौ पॉइंट का मोमेंटम। उसके बाद अगर ये सप्लायर बढ़े हुए तो ये लो ब्रेक हो सकता है, उसके बाद वो नहीं हो सकता, ठीक है। अगर प्राइस रिट्रेसमेंट करके इस हाई से भी निकल गया तो फिर अगला टारगेट हमको क्या मिलेगा, वही सर पच्चीस हज़ार दो सौ के पास फिर हम पहुंचेंगे। ये सप्लाई का रेंज है पच्चीस हज़ार दो सौ। अगर ये सेलर भी, क्योंकि ये तो बाईस सौ पॉइंट के बायर है ना, बाईस सौ पॉइंट प्राइस में मोमेंटम लाए थे, इसी तरीके से प्राइस में हम आगे बढ़ते हैं। लेकिन रिसेंट टाइम फ्रेम पे अगर देखा जाए तो हम लोगों ने आखिरी बायर्स जिन्होंने 2200 पॉइंट का इंपैक्ट मोमेंटम हायर डायरेक्शन लेकर आए थे, उनके निचले स्तर की लिक्विडिटी को तो उठा लिया है, लेकिन उस लिक्विडिटी उठाने के बाद जैसे ही बायर्स ने टेस्ट किया आखिरी बायर सेलर्स को, जो कि चौबीस पाँच सौ का रेंज है, ये सप्लायर रेंज है कल के लिए भी ध्यान रखिएगा, जब इसको ब्रेक नहीं किया है, इसका बिल्कुल क्लियर कट मतलब है क्या कि जब तक प्राइस चौबीस पाँच सौ के ऊपर नहीं तब तक कोई पॉजिटिव बिहेवियर नहीं। चौबीस पाँच सौ के ऊपर जाने के बाद चौबीस आठ सौ तक प्राइस में हम लोग टारगेट देखेंगे, चौबीस पाँच सौ ब्रेक होने के बाद। जब तक चौबीस पाँच सौ ब्रेक नहीं हो रहा है तब तक आखिरी सेलर ही इसके लिए पर्याप्त है जो यहाँ पे खरीदारी हुई। यही कोशिश करते रहेंगे लगातार इस खरीदार को काटने की। और एक बात समझिए, चौबीस पाँच सौ टूटने से पहले पहले अगर ये चौबीस आठ सौ पचास का, तेईस आठ सौ पचास का रेंज टूट गया तो डाउनफॉल बहुत एग्रेसिव होगा, क्योंकि एक लिक्विडिटी रेंज अगर प्राइस को नहीं बचा पाई तो बिल्कुल क्लियर मानिए दूसरी भी नहीं बचा पाएगी। यही मैंने आपको बोला कि सपोर्ट ब्रेक करना बिल्कुल बाजार के लिए आसान होता है। बिल्कुल क्लियर हुआ। दो घंटे के टाइम फ्रेम पे चले, चार्ट आपको बहुत क्लियर दिखना चाहिए, तभी हम चीज़ों को अच्छे से समझ पाते हैं, ट्रैक कर पाते हैं, ठीक है। ये हमारे लिए रेंज है, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। अब एक बात समझिए, कल के लिए आपको तय हो गया ना, अभी तो हम लोग एक नॉट फॉर्मेशन को ट्रेड कर रहे हैं। छोटे टाइम फ्रेम को आप देखेंगे ना, नॉट फॉर्मेशन को ट्रेड कर रहे हैं, प्रीवियस डे रेंज जिसको हम बोल रहे हैं। ये दो मिनट का, दो घंटे का टाइम फ्रेम है। प्रीवियस सेशन अगर आप देखें, फ्राइडे का हाई ये है चौबीस दो सौ सत्तर के, ये चौबीस दो सौ सत्तर के पास, ठीक है, और लो ये है चौबीस हज़ार छियासठ के पास। अगर इसी रेंज, ये नॉट फॉर्मेशन है सर, दिखाऊं मैं आपको, पहले इसको मार्क कर देता हूं फिर दिखा। दस या पाँच मिनट किसी भी टाइम फ्रेम पे ये नॉट फॉर्मेशन है। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम आप लोग लगाए थे ना, ये देखिए ये नॉट फॉर्मेशन है। एक candle lower side lower wick, एक candle upper side upper wick. तो निचले स्तर पे खरीदार अपनी पोजीशंस को बनाकर बैठा है, हायर प्राइस पर बिकवाल। प्राइस जब तक इस रेंज में है तब तक कोई मोमेंटम नहीं मिलेगा। अगर प्राइस ने इस रेंज के हाई ब्रेक कर दिए तो इस रेंज के बाद प्राइस पहले इस डोजी तक आएगा, डोजी के बाद अगर ब्रेकडाउन होके ये लो ब्रेक हो गए तो डाउन साइड मोमेंटम के लिए देखिएगा। अगर इस डोजी के ऊपर भी प्राइस गया तो यहाँ तक जाएगा, और अगर चौबीस पाँच सौ ब्रेक हो गए तो हायर डायरेक्शन ट्रेंड के लिए ट्रेड करेंगे। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है, कोई डाउट नहीं। अभी तक जितनी चीजें बताई उसमें कोई डाउट नहीं। अब आगे बढ़ते हैं। अगर कल के सेशन में बहुत ध्यान से सुनिएगा, इंप्लॉयड वॉलेटिलिटी आईवी सबसे बड़ा रोल अदा करेगी। प्रीवियस वीक जो प्राइस में वॉलेटिलिटी थी हमने उसी को कम होते हुए देखा है। इस पिछले हफ्ते अगर आप गौर करें तो प्राइस में जो वॉलेटिलिटी थी पिछले दो तीन सेशन में हमने उसी को कम होते हुए देखा। ये देखिए, ये आपका आठ तारीख का ट्रेडिंग सेशन है, ये सात तारीख का ट्रेडिंग सेशन है और ये छह तारीख का ट्रेडिंग सेशन है। इसके पहले के ट्रेडिंग सेशन देखिए, ये एक नवंबर है, ये आपके लिए चार नवंबर है और ये पाँच नवंबर है और ये छः नवंबर है, और छः नवंबर के बाद के ट्रेडिंग सेशन ये। तो वॉलेटिलिटी कम हो गई। कैसे? सत्रह के ऊपर का जो विक्स ट्रेड कर रहा था अब वो पंद्रह के नीचे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर देखिए चौदह पैंतालीस लगातार। और विक्स जब डाउनफॉल करता है तो प्राइस में कंसोलिडेशन बढ़ जाता है, प्राइस में काल्मनेस आ जाती है, धीमापन आ जाता है। और जब भी प्राइस काल्म होगा ना तो एक्यूमुलेशन शार्प हो जाएगा, खरीदारी और बढ़ने लगेगी, सप्लायर्स सेलिंग कम करने लगेंगे, लोअर इंटरेस्ट हो जाता है सेलर्स का बिकवाली को लेकर। ठीक है, ऐसे टाइम फ्रेम पर अगर तीन परसेंट नेगेटिव विक्स कल भी आपको दिखे कि विक्स डाउनफॉल में है और प्राइस इसी रेंज को ट्रेड कर रहा है, तो एक बात समझ लीजिएगा कि कल का सेशन बायर डे नहीं होगा, सेलर डे होगा, कि प्राइस रेंज को ट्रेड करते करते ही पूरा दिन गुजार देगा। एक बात तो बिल्कुल क्लियर है, अगर कल के सेशन में चौबीस हज़ार सौ ना निकले, चौबीस हज़ार सॉरी चौबीस हज़ार तीन सौ ना निकले और डाउन साइड चौबीस हज़ार पचास, चौबीस हज़ार के ब्रेकडाउन ना हो, तो इस तीन सौ पॉइंट के मोमेंटम में, तीन सौ पॉइंट की रेंज में पूरा दिन गुजर जाएगा। वो कब होगा? जब विक्स डाउन साइड होगा। अच्छा, अगर विक्स डाउन साइड होगा तो लोअर डायरेक्शन मोमेंटम को भी आप नहीं देखेंगे, बहुत कम देखेंगे। अगर नेगेटिव विक्स ट्रेड कर रहा है कि एक परसेंट पे खुला था, फिर जीरो परसेंट पे आ गया, फिर माइनस वन परसेंट, फिर माइनस टू परसेंट, फिर माइनस तीन परसेंट, अगर डाउनफॉल विक्स हुआ ना तो आप या तो कंसोलिडेशन के लिए अपना ओपिनियन रखेंगे या फिर देखेंगे कि कोई ब्रेकआउट मिल जाए तो लॉन्ग करने का मौका मिले। मार्केट में less fear higher side momentum की पॉसिबिलिटी हायर कर देती है। ठीक है, दोहराऊं, मार्केट में less fear higher side momentum की पॉसिबिलिटी को हायर कर देती है। जब भी मार्केट में डर कम होगा तो ऊपर जाने के प्राइस की संभावना बहुत अधिक हो जाती है। तो हाई ब्रेक होने के लिए वेट कीजिएगा, वेट एंड वॉच। और दूसरी बात, एक, एक या डेढ़ बजे के आसपास मोमेंटम मिलता है, जिसको आप लोग एक्सपायरी को गामा इफेक्ट के नाम से जानते हैं। अगर प्राइस एक डेढ़ बजे तक कोई मोमेंटम नहीं किया तो ये दो सेशन, अगर आप सात तारीख को सवा दस से लिखेंगे प्राइस ने बिल्कुल कोई मोमेंटम नहीं किया। आठ तारीख को आप देखिए पहले ये एक वॉलेटिलिटी के बाद कोई मोमेंटम नहीं हुआ। तो प्राइस अगर इसी तरीके का मोमेंटम एक डेढ़ बजे तक करता रहे, इसी रेंज में चौपी बना रहा, अगर डेढ़ दो बजे के पास किसी साइड ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट मिल गया तो आपको बहुत एग्रेसिव मोमेंटम देखने को मिल जाएगा डेढ़ दो बजे के बाद सेकेंड हाफ में। और अगर फर्स्ट हाफ में यही चीज़ हो गई पहले घंटे में, तो या तो प्राइस लगातार इस मोमेंटम को कैरी ऑन करे जो कि बहुत मुश्किल हो जाता है, फिर प्राइस फिर चौपी हो जाएगा किसी ना किसी रेंज में जाकर या फिर रिट्रेसमेंट में चला जाएगा। ठीक है, लगभग लगभग जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती थी हम लोगों ने nifty50 की सारी पॉसिबिलिटी को एक बार देख लिया है। एक डाउनवर्ड्स पॉसिबिलिटी को नहीं देखा कि प्राइस में अगर विक्स हायर साइड ट्रेड किया, क्योंकि हम लोगों ने अभी लिक्विडिटी रेंज को सिर्फ टच किया है, उसका ब्रेकआउट नहीं किया, तो प्राइस में वीकनेस है, कोई स्ट्रांगनेस नहीं है। तो प्राइस अगर विक्स हायर साइड ट्रेड करे, गैप अप करने के बाद ये लो ब्रेकडाउन हो जाए, प्राइस रिटेस्ट करने के बाद पहला जो मॉर्निंग का इंपैक्ट लो लगाओ उसको ब्रेक कर दे या इसको ब्रेक कर दे, तो बहुत तेजी से डाउनफॉल आएगा, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। तो जितने मोमेंटम हो सकते थे अब लगभग लगभग जितने पॉसिबल मोमेंटम कल के लिए है सारे ट्रेड प्लान हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। इसके बावजूद अगर nifty50 के पैटर्न में कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें और क्लासेस में आना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जुड़ के डायरेक्टली आ सकते हैं। और कमेंट सेक्शन में भी मैं ऐप का लिंक पिन कर दूंगा, उसको डाउनलोड करके भी आप डायरेक्टली क्लासेस को इनरोल कर सकते हैं। शुभ रात्रि, धन्यवाद।